दोस्तों, आप अगर लैपटॉप या पीसी में ऐप को डाउनलोड करना चाहती हो या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना चाहते हो तो आपने बिल्कुल सही वीडियो में क्लिक किया। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लैपटॉप या पीसी में किसी भी ऐप या सॉफ्टवेयर को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम अगर मोबाइल की बात करें, मोबाइल में किसी भी ऐप को इंस्टॉल करने के लिए आप सीधा प्ले स्टोर में जाते हैं और वहां से ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं। लेकिन पीसी में ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे पूरा सिस्टम ही अलग है। आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पीसी में ऐप इंस्टॉल करने के लिए काफ़ी सारे तरीके हैं, तो आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आपको ये चेक कर लेना है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट्स का या फिर 64 बिट्स का है। इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो आपको दिस पीसी में राइट क्लिक कर लेना है। दिस पीसी में राइट क्लिक करके आपको प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करना है। यहाँ पे आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स 64 बिट्स ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ये आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं ऐप्स या सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कैसे करना है। बात करते हैं फास्ट मेथड के बारे में। आप अगर विंडोज़ 10 या विंडोज़ 11 यूज़ करते हो तो विंडोज़ का तरफ से आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर मिल जाता है। जैसे आप Taskbar में क्लिक करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से देख सकते हो, नीचे इसमें माइक्रोसॉफ्ट स्टोर का आपको कोई ना कोई इधर मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा तो फ्रेंड्स नीचे सर्च बार में आपको टाइप कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है ये दिखाई दे रहा है। अगर आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा तो आप इसमें सर्च कर लेना है। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर लिख के जैसे सर्च करोगे तो आपका ये ऊपर में आ जाएगा। तो आपको इधर से इसको ओपन कर लेना है। कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप ऊपर देख सकते हो टॉप फ्री ऐप्स में आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारा ऐप्स निकल के आ जाएगा। आप स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हो। यहाँ से आप कोई भी ऐप्स को बहुत ही आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हो अपना सिस्टम के अंदर में। अगर आपको कोई भी ऐप्स यहाँ पे नहीं मिलता है तो ऊपर में एक चार्ज बॉक्स है, आप चार्ज बॉक्स में भी चार्ज करके कोई भी ऐप को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो या इंस्टॉल कर सकते हो। अभी यहाँ पे फ्रेंड्स हम आप लोगों को व्हाट्सअप को इंस्टॉल करके दिखाते हैं। जैसे आप व्हाट्सअप को इंस्टॉल करेंगे एक गेट का ऑप्शन आएगा, गेट ऑप्शन में क्लिक करते ही यह डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा, फिर ये ऑटोमेटिक ही इंस्टॉल हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये कुछ प्ले स्टोर के जैसा काम करता है। आपको स्टार्ट बटन में क्लिक करके ही ऑल ऐप्स में क्लिक करना है। ऊपर देख सकते हो रिसेंटली जो ऐप आपने डाउनलोड किया ये ऊपर में मिल जाएगा आपको। तो इसमें आप इसको अगर डेस्कटॉप साइड में लाना चाहते हो तो ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी ला सकते हो। इसको पकड़ के कुछ इस तरीके से इधर ला के छोड़ देना है। ऐप्स के अलावा यहाँ पे काफ़ी सारे गेम्स भी देखने को मिल जाएगा जिसको आप इजीली अपना सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे आपको कुछ गेम फ्री मिलेगा, कुछ गेम पेड वाला मिलेगा, तो आप लोग फ्री गेम्स को इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे भी है जो आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में नहीं मिलेगा। उन सॉफ्टवेयर को आपको अलग तरीके से डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो उसके लिए आपको सिंपली किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोगों को दो वेबसाइट का नाम बताऊंगा जहाँ से आप इजीली सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहला वेबसाइट है, पहला वेबसाइट का नाम है फाइलोस डॉट कॉम।
यहाँ पे सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो होम स्क्रीन में कुछ सॉफ्टवेयर आपको दिखाई दे रहा है। जिस भी सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड करना चाहते हो तो उसको आपको सर्च बॉक्स में आपको सर्च कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैं सर्च कर लेता हूँ फायरफॉक्स। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो जो वीडियो का पहले मैंने आप लोगों को बताया था, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट्स का या फिर 64 बिट्स का है, तो आपको अपना ऑपरेटिंग सिस्टम का अकॉर्डिंग इसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं 64 बिट्स वाला डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे आप डाउनलोड वाला ऑप्शन में क्लिक करेंगे ये आपका डाउनलोड शुरू हो जाएगा। फ्रेंड दूसरा वेबसाइट है in dot Softonic dot com. ये वेबसाइट भी काफ़ी अच्छी है, ये इसमें भी बहुत सारे ऐप्स मिल जाते हैं आपको। जो ऐप्स आपको चाहिए तो उसका भी सर्च बॉक्स में आप सर्च करके इजीली इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, फिर इंस्टॉल भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप अगर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से कोई भी ऐप को डाउनलोड करते हो तो ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता है, लेकिन आप ब्राउजर से किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हो तो उसको मैनुअली आपको इंस्टॉल करना पड़ता है। तो मैंने जिस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड किया था तो चलिए उसको इंस्टॉल करके देखते हैं। उसके लिए फ्रेंड्स आपको सॉफ्टवेयर के ऊपर में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते फ्रेंड्स ऊपर देख सकते हो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का ऑप्शन आएगा, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। फिर आपको इसमें नेक्स्ट क्लिक करना है, फिर दोबारा आपको नेक्स्ट क्लिक करना है, फिर आप इसमें इंस्टॉल में क्लिक करके इसको डायरेक्ट इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं इधर से। तो इस तरह से आप अपना लैपटॉप में किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं कोई नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।